नमस्कार दोस्तों, नमक सोडियम और आयोडीन का प्रमुख सोर्स है। जिस तरह से सोडियम या आयोडीन की अधिकता नुकसानदायक होती है, उसी तरह इसकी कमी समस्याएं पैदा करती है। सोडियम की जरूरत कोशिकाओं के ठीक से काम करने, शरीर में मौजूद फ्लूइड्स और इलेक्ट्रोलाइट संतुलित करने और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रखने के काम आता है और आयोडीन थायरोक्सिन हार्मोन के लिए जरूरी है। इसीलिए नमक शरीर का एक जरूरी हिस्सा है, लेकिन कितना? हमारे शरीर को जितने सोडियम की जरूरत होती है उसका 90 प्रतिशत हिस्सा टेबल सॉल्ट या आम नमक से पूरा हो जाता है। डब्ल्यू एच ओ रोजाना पाँच ग्राम से कम नमक खाने की सलाह देता है, यानी एक चम्मच के करीब। लेकिन क्या आप पूरे दिन में इतना ही नमक खाते हैं? तो आइए नमक ज्यादा खाने के नुकसान के बारे में बात करते हैं। किसी भी उम्र में ज्यादा नमक खाना आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है। इसके अलावा यह सूजन, एडिमा, दिल की बीमारी, गैस्ट्रिक कैंसर और मस्तिष्क में खून के प्रवाह पर नकारात्मक असर डालता है। कई बार दिमाग की नस फटने जैसी समस्या और ब्लड क्लॉट्स की दिक्कत भी हो सकती है। किस तरह के नमक में होता है सबसे कम सोडियम? रिफाइंड नमक। आमतौर पर घरों में यही नमक यूज होता है और इसमें संतानवे से निन्यानवे प्रतिशत सोडियम क्लोराइड होता है। इसमें कोई अशुद्धता नहीं होती, लेकिन पोषण के लिहाज से ये सही नहीं होता। समुद्री नमक। समंदर के खारे पानी को वाष्पीकृत कर तैयार होने वाले नमक रिफाइंड नहीं होते, लेकिन इसमें अधिक खनिज लवण होते हैं। इसके अलावा इसमें काफी आयोडीन भी होता है, जो हमारे शरीर के लिए अच्छा है। समुद्री नमक में आम नमक की तुलना में 10 प्रतिशत कम सोडियम होता है। सेंधा नमक। हिमालय से निकाले जाने वाले गुलाबी नमक में भी सोडियम कम होता है और इसमें मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे खनिज लवण होते हैं। सेल्टिक सॉल्ट यानी ग्रे सॉल्ट, जिसमें सोडियम की मात्रा कम होती है और दूसरे खनिज लवण प्रचुर मात्रा में होते हैं। ये नमक इतना प्राकृतिक होता है कि इसमें कोई भी बाहरी चीज नहीं मिलाई जाती है। कम सोडियम वाला नमक खाए या नहीं? बाजार में लो सोडियम सॉल्ट मिलते हैं, लेकिन इसे खाना चाहिए या नहीं? इस नमक में सोडियम की मात्रा 50 प्रतिशत कम होती है। साथ ही पोटेशियम साल्ट के नाम से उपलब्ध नमक में सोडियम नहीं होता है। ऐसा नमक उन्हें ही खाना चाहिए जिन्हें सोडियम खाना मना हो, क्योंकि इसे खाने से आपकी डाइट में पोटेशियम की मात्रा बढ़ सकती है। इन चीजों को बिल्कुल न खाएं। हमें उन उत्पादों से भी बचना चाहिए जिनमें फ्लेवर को बढ़ाने के लिए मोनोसोडियम ग्लूटामेट का इस्तेमाल किया जाता है। नमकीन स्नैक्स जिनमें नमक की मात्रा बहुत हो, वो प्रोसेस फूड जिन्हें प्रिजर्व करने के लिए नमक का इस्तेमाल होता है। पैकेट बंद खाने की चीजों को ध्यान से देखें जिसमें नमक या मोनोसोडियम ग्लूटामेट हो। तो दोस्तों, इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।